नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट आपका गाइड ujjwal बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल Guide4Tech ujjwal में। दोस्तों अगर आप भी चाहते हो Jio का 5G invitation तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि कौन सा प्लान रिचार्ज करने पर आपको 5G invitation मिलेगा और थोड़े बहुत डाउट्स भी आप लोग के हैं तो वो भी मैं क्लियर करने वाला हूं इस वीडियो में। तो जाने के लिए बने रहेगा, वीडियो बहुत छोटी सी होगी लेकिन होगी काफी इंफॉर्मेटिव। तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं सबसे पहले कि आपके डाउट्स क्या हैं, तो पहली बात तो बता देना चाहता हूं कि अगर आपको Jio का 5G use करना है तो सबसे पहली जो टर्म एंड कंडीशन है वो ये है कि आपके पास एक 5G smartphone होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास 5G smartphone नहीं है तो फिर आपको 5G बिल्कुल नहीं मिलने वाला है। बाकी आपका जो करंट Jio सिम है, मतलब जो 4G SIM है, उस पर ही 5G run करेगा, तो आपको कोई अलग से सिम नहीं लेना है। तो अगर आपको ऐसा कोई बता रहा है कि 5G SIM लेना पड़ेगा या अपग्रेड करना पड़ेगा, नहीं, वो सब बेवकूफ़ी है। तो दो चीज़ें हो गई कि आपके पुराने सिम में ही 5G चलेगा और आपको 5G smartphone आपके पास होना चाहिए। अब तीसरी चीज़ ये है दोस्तों कि आप सबसे पहले तो इन चार सिटीज से होने चाहिए, जो कि है दिल्ली, मुंबई, वाराणसी एंड कोलकाता। अगर आप इन चार सिटीज से नहीं है तो अगर आपके पास 5G smartphone है तब भी आपको ये बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। अगर चौथी चीज की बात करें तो ये है कि Jio का आप अगर कोई भी प्लान रिचार्ज कर रहे हो और वो 239 रुपीज से सस्ता वाला है तो आपको 5G का इनविटेशन नहीं आने वाला है। तो आपको ये बात ध्यान में रख लेनी है कि चाहे आप Jio के पोस्ट पेड यूजर हो चाहे प्रीपेड यूजर हो, आपको अपने नंबर पर रिचार्ज करना है 239 वाला प्लान या फिर उसके ऊपर का कोई भी प्लान, बट 239 के नीचे गए तो Jio यहां पर इनविटेशन आपको नहीं भेजेगा और आप वैलिड कस्टमर नहीं रह जाओगे कि आप Jio का जो True 5G है उसका ट्रायल आप कह सकते हो यूज कर पाओ। तो बेसिकली इन बातों को आपको ध्यान में रख लेना है। अब मैं कुछ छोटे मोटे डाउट्स हैं आपके, उनको क्लियर कर देता हूं कि एक बंदा कह रहा है कि मेरे पास 5G phone नहीं है, तो अगर आपके पास 5G phone नहीं है तो आप बिल्कुल भूल जाइए, आपको कोई इन्विटेशन नहीं आएगा और अगर आ भी गया तो फिर भैया नहीं यूज कर पाओगे। यूपी में कब तक 5G आएगा, तो मतलब आप यूपी में हो तो बहुत जल्द यहाँ पर पूरे आप कह सकते हो ऑल ओवर यूपी जो है वो 5G बहुत जल्द आप कह सकते हो रोल आउट कर दिया जाएगा। बिहार मतलब कब तक आएगा, तो वहां पर ही बहुत जल्द आएगा, क्योंकि देखो Jio ने अभी चार सिटीज का ही नाम लिया है, बाकी कहा है कि 2023 के लास्ट मंथ तक हम पूरे ऑल ओवर इंडिया में 5G roll out कर देंगे। तो अभी अगर आप इन चार सिटीज से नहीं हो, दिल्ली, मुंबई, वाराणसी एंड कोलकाता, तो आपको थोड़ा सा तो वेट करना ही पड़ेगा। मे भी हो सकता है एक महीना, दो महीना, तीन महीना, जब तक आपकी सिटी में नहीं आता है। और दोस्तों यहाँ पर अब काफी लोग ये भी कह रहे हैं कि लग रहा है कि अब फाइनली 4G की स्पीड हमें मिलेगी, तो ऐसा नहीं है। 5G की स्पीड जो है वो काफी ज्यादा इंप्रूव्ड है, मतलब आपको 800 MB, 700 MB या 900 MB या 1 Gbps तक की स्पीड आपको देखने को तो मिलेगी ही मिलेगी। अब अगर बात करते हैं यहाँ पर काफी लोग कह रहे हैं कि मैंने यहाँ पर एक साल वाला प्लान रिचार्ज कर रखा है, तो बिल्कुल अगर आपने 239 के ऊपर का कोई भी प्लान रिचार्ज किया तो आपको 5G का इन्विटेशन आएगा।
एक बंदा कह रहा है, भाई कह रहा है कि 666 वाला प्लान हमने रिचार्ज कर रखा है, तो क्या इन्विटेशन आएगा? बिल्कुल आपको इन्विटेशन आएगा। आपके पास बस 5G phone होना चाहिए और आपका जो प्लान है वो 239 के ऊपर का होना चाहिए। बाकी कितने भी वाला भी आपने रिचार्ज किया हो कोई मैटर नहीं करता, ठीक है। और अनलिमिटेड यहाँ पर बता रहे हैं, कह रहे हैं कि क्या 239 में अनलिमिटेड डाटा मिलेगा? तो बिल्कुल जी हाँ, यहाँ पर Jio का ये जो ऑफर आया है बेसिकली Welcome Offer, इसका यही काम है कि आप अगर 239 का रिचार्ज मतलब उसके ऊपर का करते हो या 239 का रिचार्ज करते हो या 5G स्मार्टफोन है तो आप unlimited 5G data आप ये कह सकते हो यूज़ कर पाओगे 1 Gbps की स्पीड में, और तो बिल्कुल अनलिमिटेड रहने वाला है, तो इसमें कोई भी बात शक वाली बात नहीं है, ठीक है। जो इन्विटेशन आएगा वो आपका आएगा माई Jio एप्लीकेशन के अंदर, तो ये बात का भी ध्यान रखिएगा। और बस यही दोस्तों कुछ छोटे मोटे डाउट थे। एक भाई कह रहा है कि अभी मेरे पास रिचार्ज 749 तब भी 5G का मैसेज नहीं आया है सिटी दिल्ली। तो काफ़ी लोग ये भी कह रहे हैं कि हमने प्लान भी काफ़ी महंगा रिचार्ज करा रखा है, मतलब 239 के ऊपर का रिचार्ज करा रखा है, और हम इन चार सिटीज़ से भी हैं, लाइक कुछ लोग दिल्ली से हैं, मुंबई से हैं, वाराणसी से हैं, कोलकाता से हैं, बट उनको तब भी 5G का इन्विटेशन नहीं आया है। तो देखो यार, ये कुछ कुछ यूज़र्स को भेजा जा रहा है, ये एक ट्रायल बेसिस पे है, मतलब बीटा ट्रायल बेसिस पे है। ऐसा नहीं कि मतलब आप इन चार सिटीज़ से हो तो आपको रोल आउट कर ही दिया गया है, यूज़ करो मजे करो, ऐसा नहीं है। यहाँ पर बंचेस में भेजा जाएगा, हो सकता है पहले कुछ लोगों को भेजा जाए फिर कुछ लोगों को भेजा जाए, मतलब एक्सपीरियंस सब लोग कर पाएंगे, बट हाँ एक साथ नहीं रोल आउट कर रहे हैं, सबको धीरे धीरे इन्विटेशन भेजा जा रहा है, तो आएगा जरूर, होप रखिए, ठीक है। अगर आप सिटी से हो, 4G स्मार्टफोन है और आपका रिचार्ज भी 239 के ऊपर का है या 239 का है तो आएगा, वेट करना होगा आपको। बाकी कह रहे हैं भाई भोपाल मध्य प्रदेश में कब कब आएगा 5G? तो बहुत जल्द आएगा यार, जैसा कि Jio लगातार काम कर रहा है। Jio ने अनाउंस तो कर दिया है चार सिटीज, लेकिन लगातार काम कर रहा है और कहीं जगह तो आप कह सकते हो लॉन्च भी कर दिया गया, मतलब ऑल ओवर आप रेडी हो गया है, बट हाँ उसको थोड़ा बहुत टेस्ट करने के बाद आप लोग को टेस्ट करने को दिया जाएगा, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। बाकी जयपुर, बिहार सब जगह आएगा, बस अभी जो है नेक्स्ट ईयर से और तेजी से आप कह सकते हो रोल आउट होना पूरे ऑल ओवर इंडिया में शुरू हो जाएगा। तो बस दोस्तों यही थी मेरी वीडियो, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो यार तो मेरे एफर्ट्स को देखते हुए वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं रोजाना ऐसी ही वीडियोस लेके आता रहता हूँ और आपके छोटे मोटे डाउट जो है वो क्लियर करता रहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करेगा, शेयर करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा, क्योंकि मैं रोजाना ऐसी वीडियो लेके आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए इतना ही, जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिएगा।